नमस्ते दोस्तों, आज मैं आप सबके लिए समर स्पेशल एक बहुत ही बेहतरीन से डिज़र्ट की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे बनाना बेहद आसान है। आप इसे बच्चों की पार्टी हो, किटी पार्टी हो या अभी रमज़ान चल रहे हैं तो इफ्तार पार्टी वगैरह में आप इसे बना सकते हैं। बनने में बेहद आसान, टेस्ट ऐसा कि बच्चे और बड़े सभी दीवाने हो जाएँगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। ये Custard Jelly Pudding बनाने के लिए सबसे पहले हमें जेली बनानी होगी। तो मैंने यहाँ पर तकरीबन 400 सौ पानी लिया है। पानी को यहाँ पे हमें बॉयल होने देना है। आज जेली बनाने के लिए मैंने यहाँ पे मार्केट वाला जो जेली क्रिस्टल्स का पैकेट आता है, मैंने वही इस्तेमाल किया है। तो इस तरीके से दो पैकेट इसमें आते हैं, दोनों पैकेट मैं एक जग में निकाल ले रही हूँ। जेली मैं जग में बना रही हूँ, आप चाहें तो किसी बोल में बना सकते हैं। तो ये जेली के दोनों पैकेट्स मैंने डाल दिए। अब इसी में ही हमने ना गर्म पानी डाल देना है। अभी आप इसमें काफ़ी सारे लम्ब्स आपको दिख रहे होंगे, कोई टेंशन नहीं, because हम जब पानी डालेंगे तो ये सारे लम्ब्स ख़त्म हो जाएँगे। तो वो जो पानी मैंने बॉईल किया था 400 हंड्रेड एमएल, वो हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे जब तक कि ये जो मिक्सचर हमने डाला है जेली वाला मतलब शुगर है, वो अच्छे से इसमें डिज़ोल्व ना हो जाए। ये देखिए यहाँ पे जो जेली का मिक्सचर था पूरी तरीके से पानी में अच्छे से डिज़ोल्व हो चुका है। आप बोल में बना सकते हैं, मैंने जग में इसलिए बनाया है क्योंकि इससे ना छोटी छोटी ग्लासेस में पोर करने में आसानी होगी। तो बस ये हमारा जेली का मिक्सचर बिल्कुल रेडी है। अब इमीडिएटली हमें इसे इस्तेमाल करना होगा। तो आज ये शॉर्ट ग्लासेस मैंने लिए हैं जिसमें मैं ये आज की जो पुडिंग है उसको सेट करूँगी। तो इस तरीके से ना मैं इसको इनको थोड़ा स्लैंट रखा है। तो मेरे पास इस तरीके का कपकेक वाला मोल्ड था, उसमें मैंने डालकर इसे स्लैंट कर लिया है। और ये जो जेली का मिक्सचर है ना, वो हम ग्लास में इस तरीके से भरेंगे कि जब ये सेट हो ना तो ये एकदम तिरछी यानी स्लाइंट होनी चाहिए, तिरछी होनी चाहिए। आप चाहें तो अगर आपके पास हो ऐसी चीज़ कि आप इसमें स्लाइंट कर सकें तो आप इसमें रखिएगा, नहीं तो आप नॉर्मल भी पोर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। या आप चाहें तो सारा जो पुडिंग है ग्लासेस की जगह बड़े किसी डिश में भी सेट कर सकते हैं। बस इसे हमें रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने के बाद तकरीबन आधे से एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देना है। अगर आपके पास इस तरीके का मोल्ड ना हो तो इस तरह की कटोरियाँ तो सभी के घरों में होती हैं, तो इस तरीके की कटोरी में आप अपना ग्लास इस तरीके से रख लें और ये जो जेली वाला मिक्सचर है वो हम पोर कर देंगे। बस आपको ध्यान रखिएगा ये ना थोड़ा हाफ ही हमें बढ़ना है, यानी तिरछा ही बढ़ना है और ये ना दिखने में बहुत ही अच्छा लगता है, इसलिए मैंने इस तरीके से रखा है। रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने के बाद एक घंटा हम फ्रिज में इसे अच्छे से सेट कर लेंगे। अब हम अपनी कस्टर्ड की तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने थ्री टेबल स्पून यहाँ पे वनीला कस्टर्ड लिया है, आप कोई भी फ्लेवर का कस्टर्ड ले सकते हैं। इसमें मैं डाल दूँगी थोड़ा थोड़ा सा दूध, मतलब मैं टोटल वन थर्ड कप के अराउंड मैंने दूध इस्तेमाल किया है। थोड़ा थोड़ा दूध डालते हुए इसका स्मूथ सा स्लरी, एक स्मूथ सा पेस्ट बनाकर हम रेडी कर लेंगे। ये देखिए एकदम स्मूथ इसका स्लरी रेडी है, इसमें कोई भी लम्स नहीं होने चाहिए। यहाँ एक पैन में मैंने जो बचा हुआ दूध था, टोटल मैंने आधा लीटर दूध लिया था, जिसमें से तीन वन थर्ड कप वहाँ यूज़ किया, बाकी इधर डाल दिया। इसमें डाल देंगे हाफ़ कप चीनी। चीनी मेरे हिसाब से हाफ़ कप परफेक्ट थी। अगर आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो चीनी की क्वांटिटी अपने हिसाब से बढ़ा सकते हैं। ये देखिए, इसे हमें अच्छे से बॉयल आने तक, हल्का सा जब तक चीनी ना घुल जाए तब तक पकाना है। जैसे ही चीनी घुल जाएगी, गैस का फ्लेम एकदम धीमा करके ये कस्टर्ड वाला मिक्सचर हम इसमें डाल देंगे और लगातार इसे चलाते रहेंगे, क्योंकि कस्टर्ड है नीचे तले में जाते ही बैठ जाता है, तो इसे आप लगातार चलाते रहें और आप देखेंगे ना इंस्टेंट ये गाढ़ा हो जाएगा। लेकिन इंस्टेंट इसमें ना जाइएगा, क्योंकि हमें इसे पकाना है जब तक वो कस्टर्ड का एक रॉ स्मेल इसमें से चला ना जाए। तो तकरीबन तीन से चार मिनट लो फ्लेम पर हम इसे कुक करेंगे जब तक इस तरीके से बड़े बड़े बबल्स ना आने लगे और अच्छा खासा ये थिक ना हो जाए। आप चाहें तो इसे चेक कर सकते हैं। चेक करने के लिए जिस भी चम्मच से आप इसे घुमा रहे हैं, देखिए इस तरीके से लाइन बन जानी चाहिए, मतलब आपका कस्टर्ड रेडी है। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इस कस्टर्ड को गैस से उतारने के बाद भी ना आप लगातार पाँच छः मिनट इस तरीके से स्टर करते रहिएगा, लगातार इसे चलाते रहिएगा, क्योंकि हम इसको जेली पे जब डालेंगे तब ये ना रूम टेम्परेचर पे आ जाना चाहिए। मतलब उंगली आप डाल के देखें, उंगली को गर्म नहीं लगे तब तक हमें इसे ठंडा करना है। या मेरे जेली वाले जो ग्लासेस थे वो भी बढ़िया सेट हो चुके हैं। अभी जो कस्टर्ड हमने बनाया है ना वो इसमें डाल देंगे। बस ध्यान रखिएगा गरम-गरम कस्टर्ड नहीं डालना है, जब रूम टेम्परेचर पे आ जाए तभी आप इसमें कस्टर्ड पोर करें। और ये देखिए देखने में अभी से ही कितना बढ़िया लग रहा है। और आप कस्टर्ड देख सकते हैं एकदम क्रीमी टेक्सचर पे है, कहीं भी कोई लंप नहीं है। बस अपनी इस तैयार किए हुए ग्लासेस को हम तकरीबन दो से तीन घंटे के लिए फ्रिज में एकदम सेट होने देंगे। लीजिए फ्रेंड्स, ये हमारे जेली कस्टर्ड बिल्कुल रेडी है। मैंने ऊपर से थोड़े से अनार के दाने और थोड़े से अंगूर से मैंने इसे गार्निश किया है। आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग या जो भी फ्रूट्स जो भी आपके पास अवेलेबल हो, चेरी वगैरह, आप इसे गार्निश कर सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन डिज़र्ट है आपके किसी भी पार्टी के लिए। बनने में कितना आसान था वो आप तो देख ही चुके हैं। तो एक बार इस समर इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा एंड ट्रस्ट मी इसका टेस्ट इतना लाजवाब है ना कि आप एक चम्मच खा के अपने आप को रोक ही नहीं पाएंगे। मतलब मैं तो खुद सिर्फ जस्ट टेस्ट करने के लिए मैंने उठाया था एंड then मैं खुद खाती गई खाती गई, इतना ज़्यादा टेस्टी है ना कि ट्रस्ट मी आपको मज़ा आ जाएगा। तो इस समर या इस रमज़ान आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। I am sure आपके घर में ये सुपर हिट हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। जल्दी ही मिलूंगी एक नई और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।